जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, एक गांव की जनसंख्या प्रतिवर्ष पाँच प्रतिशत बढ़ जाती है। यदि उस, यदि इस समय उस गांव की जनसंख्या चार हज़ार चार सौ दस हो तो दो वर्ष पूर्व उस गांव की जनसंख्या कितनी थी? ये चीज़ हमें क्या है, ज्ञात करनी है कि दो वर्ष पूर्व जनसंख्या कितनी थी, दो वर्ष बाद की जनसंख्या हमें दिए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को हल करते हैं। गाँव की जो जनसंख्या में वृद्धि दर है पाँच प्रतिशत है और समय आपका है दो वर्ष। दो वर्ष बाद की जनसंख्या आपको दे दिए चार हज़ार चार सौ दस, दो वर्ष पूर्व गांव की जनसंख्या बताना है। चूँकि दर में वृद्धि हो रही है इस वजह से आपका जो फार्मूला लगेगा तो ए बराबर आपका होता है पी ब्रैकेट में वन प्लस आर बटे हंड्रेड की पावर कितनी एन। तो इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो ए आपका दे दिया चार हज़ार चार सौ दस, ठीक है, पी आपको निकालना है, ठीक है, और यहाँ से वन प्लस आर, आर आपको दे दिया पाँच बटे कितना सौ, एन का मतलब है दो। तो यहाँ से जब काटेंगे तो हम लोग ये काट देते हैं तो आपका क्या होगा, ये पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, मतलब बीस आ जाएगा। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, चार हज़ार चार सौ दस बराबर पी, तो ये आपका हो जाएगा एक प्लस एक बटा बीस की पावर दो, और मैं इसको लिख सकता हूँ बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटा बीस की पावर दो, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, चार सौ, चार हज़ार चार सौ दस बराबर पी इंटू में चार सौ इकतालीस बटे कितना चार सौ, ठीक है, बीस का स्क्वायर चार सौ। तो यहाँ से हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो पी बराबर आपका आ जाएगा चार हज़ार चार सौ दस गुणे चार सौ बटे में चार सौ इकतालीस। तो इस तरीके से आपका ये नंबर कट जाएगा चार सौ इकतालीस एक कम, ठीक है। तो ये आपका दस बार में कट जाएगा। तो इस तरीके से आपका P बराबर आ जाएगा दस गुणे चार सौ बराबर चार हज़ार, कितना आ जाएगा चार हज़ार। तो तीन वर्ष सॉरी दो वर्ष पूर्व, ठीक है, दो वर्ष पूर्व गांव की जनसंख्या, ठीक है, तो हम लोग लिखेंगे दो वर्ष पूर्व गांव की जनसंख्या, दो वर्ष पूर्व गांव की जनसंख्या चार हज़ार थी, ठीक है। I hope कि ये क्वेश्चन समझ में आया। इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, आप लोग ध्यान से देख लीजिए। हेलो दोस्तों, तो यहाँ पर क्वेश्चन है आपका, किसी क्षेत्र की जनसंख्या में छः सही दो बटा तीन प्रतिशत वृद्धि प्रति वर्ष हो रही है तो तीन वर्ष बाद वहाँ की जनसंख्या कितनी होगी यदि वहाँ की वर्तमान जनसंख्या तैंतीस हज़ार सात सौ पचास है। तो इस क्वेश्चन को हल करने के लिए हम लोग देखते हैं, यहाँ से दिया है क्षेत्र की जनसंख्या में वृद्धि दर छः सही दो बटा तीन प्रतिशत, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं बीस बटा तीन प्रतिशत वार्षिक। समय दे दिया है तीन वर्ष। क्षेत्र की वर्त क्षेत्र की वर्तमान जनसंख्या दे दी है तैंतीस हज़ार सात सौ पचास, तो तीन वर्ष बाद क्षेत्र की जनसंख्या क्या होगी। तो हम लोग इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो यहाँ से वृद्धि दर दे दी, लगातार वृद्धि हो रही है, तो इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो यहाँ से आपका हो जाता ए बराबर P bracket one plus R बटे हंड्रेड की पावर एन, चूँकि लगातार वृद्धि हो रही है, ठीक है। वर्तमान जनसंख्या मतलब पी आपको दे दिया है कितना, तैंतीस हज़ार है, तैंतीस हज़ार सात सौ पचास, ठीक, और वन प्लस दर कितना है भैया बीस, तो इसको ध्यान से देखना बीस बटे तीन है, तो ये भैया आपका आ जाएगा, मैं एक बार लिख देता हूँ, बीस बटा तीन बटे का कितना सौ, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान देना, और एन का मतलब है तीन। तो जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो तैंतीस हज़ार सात सौ पचास और ये आपका जो है वन प्लस बीस बटा कितना तीन सौ की पावर यहाँ से कितना थ्री। तो एक जीरो से एक जीरो आपका यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से और भी कैंसिल होगा तो हम लोग देखेंगे यहाँ से दो एक कम दो, ठीक है, और ये पंद्रह, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान दोगे तो इस तरीके से हम लोग इसको हल करेंगे। तो ये आपका अमाउंट चल रहा है, ये चल रहा है, तो तैंतीस हज़ार सात सौ पचास और ये होगा वन प्लस एक बटा पंद्रह, ठीक है, पावर थ्री, तो पंद्रह और ये कितना हो जाएगा आपका पंद्रह और एक सोलह, पंद्रह कम पंद्रह और एक सोलह, तो यहाँ से आपका हो जाएगा तैंतीस हज़ार सात सौ पचास, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका सोलह बटे पंद्रह की पावर कितना थ्री, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको इतना कर सकते हैं। तो यहाँ से हम लोग इसको हल कर सकते हैं तैंतीस हज़ार सात सौ पचास गुणे यहाँ से आपका लिख सकते हैं सोलह बटे पंद्रह गुणे सोलह बटे पंद्रह गुणे सोलह बटे पंद्रह। तो इसको जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ से यदि देखा जाए तो इसको हम लोग क्यूब में भी लिख सकते थे। तो यहाँ से क्या कर सकते थे, एक बार मैं दोबारा लिखता हूँ। तो इसको हम लोग लिखते हैं तैंतीस हज़ार सात सौ पचास गुणे सोलह को जब तीन बार मल्टीप्लाई कराएंगे तो हम लोगों का हो जाएगा चालीस छियानवे, और जब पंद्रह को तीन बार मल्टीप्लाई कराएंगे तब ये आपका हो जाएगा तैंतीस पचहत्तर, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों को ये कैंसिल हो जाएगा तैंतीस पचहत्तर तैंतीस पचहत्तर दस बार में, और इस तरीके से आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, चालीस छियानवे। तो इस तरीके से आपका हो जाएगा चालीस हज़ार छियानवे, तो चालीस हज़ार छियानवे। तो <clears throat> I hope कि ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से।